हलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एच्चुकस्टन चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे ओप्टिकुल आईड्रॉप्स के बारे में तो हम सिखेंगे ये आईड्रॉप्स के बेजिक के राया हैं के कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडिशन्स के अंदर ये आईड्रॉप्स यूज किया जाता है साथी सिखेंगे कितने डोज में यूज करना चाहिए साथी जानेगे उसके साइड एफेक्स का रहते हैं एंड वार्निंग्स भी जानेंगे ये लेक्चर के अंदर तो अप्टीकुल आइड्रॉप्स की डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में वो भी सरल बासा में अब सीखे अलग अलग बीमारिया और उनके ट्रीट्मेंट या फी रिलाज के बारे में फार्मा रोक्स की अब उपर अफ़ाड़िबल प्राइज में की अलग-अलग मेडिसिंस के बारे में सिखे उनके बेजिक यूज क्या होते हैं उनके डोस क्या रहते हैं साइड एफेक्ट वर्निंग कॉन्टर इंडिकेशन वो भी सरल बासा में एक साल तक आफ़ाड़िबल प्राइज में फार्मा रोक्स के मोबाइल अप्लिकेशन के तो आप सिखते हैं अप्टिकुल आइड्रॉप्स के बारे में तो ये मेडिकेशन ऐसे क्लास का प्रेपिरेशन हम कही सकते हैं कि जो अप्थाल्मिक प्रेपिरेशन कही जाती हैं अप्थाल्मिक प्रेपिरेशन मतलब कि ऐसे मेडिकेशन की जो स्पेसली आइज के लिए हो weight by volume की concentration में इसके अंदर एड़ है कि आप याप देखो nephazoline hydrochloride लिखा है कि ये एक salt composition उसके अंदर present है दूसरा हम देखे तो वो है phenylephrine hydrochloride कि जो 0.12% जितना उसके अंदर present है तीसरे कुछ ingredients देखे तो वो है menthol and camphor उसके अंदर एड़ किया है और ये एक ophthalmik solution है कि जिसका brand name दिया गया है optical आगे देखे उसके label के बारे में detail में तो ये 10 ml के eye drops available होते हैं कि जिसके अंदर ये salt composition के तौर पे है nephazoline and phenylephrine और बाकी और menthol and camphor भी उसके अंदर जहे वो add किये हैं detail ingredients देखे दूसरे तो nephazoline है phenylephrine है और menthol kemphor के अलावा benzyl kolium chloride जो है उसके अंदर add किया गया है as a preservative के तौर पे उसके अंदर add है फिर यहाँ पे जो है वो proper directions वेगेला लिखी गया है कि for external use only and not for injection कि कोई गलते से भी उसको injection के थूर यूज ना करें और external use के लिए especially eyes के लिए ही उसको जो है वो use किया जाता है ophthalmic preparations के तौर पे ही use किया जाता तो यह था उसका label detail optical eye drops की अब जानते हैं नाफाजोलिन drug के बारे में तो नाफाजोलिन जो है वो एक antihistamine है और antihistamine के बारे में हम जानते हैं कि यह medication specially क्या करते है जो allergic reactions होती है उसको कम करती है तो और decongestant के तौर पे यह medication काम करती है और antihistamine है तो क्या करती है कि जब आखों के अंदर अलग-अलग allergic reactions होती है जैसे कि आप देखो कि redness हो जाती है आखों के अंदर और यह redness को relieve करता है नेफाजोलिन कि जब कोई आपको minor eye irritations होए कि आखों के अंदर कोई irritations होए है जैसे कि cold के करण, thund के करण कई बार ऐसे problem होते है आखों में dust वगेरा जाना, power वगेरा जो होता है smog के करण की जो दूआ वगेरा होता है, pollen मतलब कि कोई allergens वगेरा है, swimming वगेरा आप करते हैं, कोई contact lens वगेरा आप पहेंते हैं उसके बाद कई बार क्या होता है कि आपको आखों के अंदर आप जो है वो redness जैसे हो जाते हैं, कई बार सूजन जैसा भी हो जाता है, दर्द करती है आखें, तो उस वक्त ये medication जो है वो ये सब symptoms को जो दूर करता है, फिर जो phenyl ephrine जो इसके अंदर एड है, तो phenyl ephrine भी decongestant के तौर पे काम करता है, और ये भी जो आखों की जो allergy के जो symptoms होते हैं, उसको reduce करने का, उसको कम करने का जो है, वो काम करता है जैसे कि ये जो है वो phenyl ephrine 0.12% ये eye drops के अंदर एड किया हो गया, तो उसके हम role समझ लेते हैं कि ये क्यो एड किया गया है, तो ये क्या करे उसके swelling मतलब कि सूजन कम करने का काम करेगा, और जो dryness कई बार हो जाती है आखों के अंदर, तो इसको भी कम करेगा ये phenyl ephrine, तो ये दोनों के combination से जो eye drops तयार होते हैं, उसके हम uses देखें, उसको basic use समझें, तो आखों के अंदर जब redness हो जाती है, आखें लाल हो जाती है तो उसवग कि यहाँ पर आप ये diagram के अंदर देखें कि आखों के अंदर आपको redness देखने को मिल रही है, तो ये redness को जो है वो कम करेगा ये eye drop, तो redness कम करेगा, क्योंकि उसके अंदर जो ingredients से nephazoline है, phenyl ephrine है तो ये redness कम करेंगे, फिर आखों में जो दर्द होता है, pain in the eyes जो हम कहते है कि आखों में दर्द होना, तो वो कम करेगा, फिर allergic reactions हो जाती है आखों के अंदर, तो जो आखों में जो allergy होती है और उसके करण जो symptoms develop होते है, जैसे कि आखों में सूजन हो जाती है, कि जिसको हम कहते है कि swelling हो जाना, फिर itching मतलब कि वहाँ पर आपको खुज है वहाँ पर काफी inflammation जैसा है, ऐसा आप फिल करते है, तो यह सब भी medical conditions के अंदर, optical के जो eye drops जो है वो use किये जाते हैं, आगे समझे तो उसके directions क्या होते है कि जो dose देखे तो कितने drops जो हो use करने चाहिए उसके, तो दो से तीन drop, दो से लेकर, तीन drop जो हो आपको use करने चाहि जाता है, और यह दो से तीन बार जो हो आप दीन में कर सकते हैं, कि 2-3 times in a day, कि एक ही दिन में आप जो हो अलग-अलग time पे दो या तीन बार जो हो eye drops use करते हैं, और हर time दो से तीन drop जो हो आखो के अंदर डालें, और कभी भी overdose के अंदर use ना करें, because अगर गलते से भी बहु eyes के अंदर, कि जिसको हिंदी में कहते हैं, कि आखों में चूबन होना, कि जैसे कोई चीज चूबती है, ऐसा फिल करेंगे आपकी eyes के अंदर, तो यह एक side effect होती हैं, अगर कोई person बहुत ज्यादा बार उसको use कर लाता है, direction जो उसके oppositely use कर लाता है, कि जो 2-3 बार हमने कहा ह उसको use करना, 2-3 drop दिन में, तो multiple time आप use करते हैं, उससे भी ज़्यादा और हर time बहुत ज़्यादा drops डाल देते हैं, तो यह problem हो सकती है, second, blur vision हो जाना, कि यह side देखो, यह वाली image के अंदर, कि यह वाला जो है, वो normal है, और यहाँ पे आपको blur दिख रहा है, तो ऐसा blur vision जो ह वो आपकी हो सकती है, कि अगर आप उसको बहुत ही ज़्यादा यूश करें, कि जिसको हिंदी में हम कहें थे कि दुंदली drasty, कि काफी दुंदला देखेगा आपको, और दुंदली drasty हो सकती है, आपकी तो ऐसा कभी भी ना करें, तो यह side effect develop हो सकता है, कि अगर ऐसा कुछ ह होता है, तो तुरंत ही eye drops को लेना बन कर दे, या फिर low dose में उसको use करें, फिर कुछ लोग photophobia जिससे fill करते हैं, कि यहाप याप देखो कि आपके सामने कोई light है, प्रकास है, तो वो जो है आप सहन नहीं कर पाते, कि जिसको प्रकास की और सहनियता कहा जाता है हिंदी के प्रकास को सहनिये कर पातें, तो light जो है आप टॉल्रेट नहीं कर पातें, ऐसा हम कह सकते, कि परसन जो है वो light टॉल्रेट नहीं करता कि उसके सामने संजे कि light आ रही है, तो वो उसको tolerate ना कर पाए, photophobia हो सकते है,kil्याप इसके अंदर रहे जो ingredients हैं, वो कई बार जो pupils होती है हमारी आखो की उसको जो है वो डाइलेट कर देते हैं कि जिससे कारण परसन जो है वो कई बार प्रकास जो हो सहन नहीं कर पाते हैं तो यह सब कुछ side effects develop हो सकते हैं तो जरूरी है कि आप उसके proper dose के according to या फिर आपके जो eye specialist है आपके ophthalmologist जो आपको suggest करते हैं उसके according to proper use करें उसके कुछ warnings भी है तो warning यह है कि यह eye drops लेना बन करते हैं या फिर use ना करें कि अगर आपको hypersensitity hypersensitity मतलब कि आपको जो है वो allergy जैसा हो जाता है आपको यह eye drops यूज करने से allergy हो जाते है या फिर इसके किसी भी ingredient की फिनाजोलिन की allergy है या फिर phenylephrine की allergy है क्यामफर मेंथल की आपको allergy है या फिर उसके अंदर रहा जो preservative बेंजाल कोलियम क्लोराइड की आपको जो है वो allergy है तो यह eye drops को use ना करें तो यह खास दन रखें कि don't use और इफ यू है तो पहली condition हो गई allergy है आपको या फिर hypersensitity हो किसी भी ingredient के second allergic reactions develop होना start हो जेते हैं after using this eye drop की जैसे आप eye drop एक ही बार use करते है और तुरंत allergic reaction develop होना चालो हो गई तो तुरंत यह eye drops को लेना बंद कर दें और तिसरी condition के आपकी medical history रही है आपको allergy थी नेफाजोलिन की या फिर phenylephrine की और इसकी hypersensitity थी या फिर ऐसे medical history रही ह आपको ये दो ingredient की allergy की तो तुरंत आपकी doctor या फिर pharmacist को बताए कि आपको ये allergy थी तो वो आपको ये prescribe नहीं करेंगे तो ये सब proper ध्यान रखने पड़ते हैं कि जब आप ये optical के eye drops यूज करते तो ये warning रहती है और ये warning को जरूर से follow करें पहले कि अगर आपकी ऐसी past में medical history अगर आपने नेफाजलीन का eye drop यूज किया था या फिर phenylephrine का या फिर दोनों के combination वाला को eye drop यूज किया था और उससे आपको allergy हो गई थी या फिर hypersensitivity हो गई थी तो तुरंत ये eye drop को यूज करना बन कर दे या फिर पहले से ही उसको use ना करें और दूसरे alternative जो है वो use कर तो इसी तरह से सीखे अलग-अलग medicines के बारे में कि जैसे हो यहाँ पर हमने optical के use के बारे में सीखा उसके dose, side effect, warning सीखे तो यसे बहुत सारे अलग-अलग medicines के बारे में सीखे एक साल तक offerable price में, सरल भासा में, farmer ox की अब उपर तो ये number पर आप हमें whatsapp कर सकते हैं link के लिए कि जो भी हमारे courses है उसके link के लिए आप 9016312020 वो number पर whatsapp कर सकते हैं या फिर download कर लिजे mobile application farmer ox को, android application आपको मिल जाएंगी google play store पर से, apple iphone आप मिल जाएगी app store से, link समने description box में देती है या फिर जो भी जो number दिये आपको plus 919016312020 ये number पर आप हमें whatsapp जो है वो कर सकते हैं links के लिए तो thank you, good luck and all the best